अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम Contextual Attribute देखने जा रहे हैं बर्थ से लेके दो साल तक की बच्चों की किताबों का, कि क्या उन किताबों में होना चाहिए जिससे बच्चों की जो डेवलपमेंट है वो भी साथ साथ चलती रहे और बच्चों का इंटरेस्ट और जॉय भी उनके साथ साथ चलता रहे। सो, आज Contextual Attribute में जो चीज़ हम देखने जा रहे हैं वो है कि कहानी की किताबों में कैसी लैंग्वेज हो जो कि ज़ीरो से लेके दो साल तक के बच्चों के लिए अप्रोप्रिएट हो। सो, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ ये आती है कि बच्चे एक्चुअली कहानी की किताबों से सीखते क्या हैं। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस उम्र के बच्चे जो हैं वो टेक्स्ट को पहले नहीं समझते बल्कि तस्वीर को पहले समझते हैं। जब उनके सामने कहानी की किताबें खोली जाती हैं तो वो टेक्स्ट नहीं पढ़ते, वो सबसे पहले तस्वीरों को देखते हैं। तो उनकी विजुअल अंडरस्टैंडिंग और रिसेप्शन पहले होता है, टेक्स्ट अंडरस्टैंडिंग और रिसेप्शन बाद में होता है। ये इनकी एज की क्वालिटी है और ये इनकी एज का एट्रीब्यूट है। सो, इस पीरियड के अंदर बहुत ही ज़रूरी है कि जो इलस्ट्रेशंस हम बना रहे हैं या जो आप वर्ड्स लिख रहे हैं वो बहुत ही बोल्ड और बड़े साइज़ में हों और सिंपल तरीके से लिखे जाएं और अट्रैक्टिव कलर्स और लाइंस में हों, ताकि बच्चों की पहली नज़र ही उस टेक्स्ट पे पड़े या उस इलस्ट्रेशन को वो देखते हुए उस टेक्स्ट को समझ सकें। सो, हमारी इस उम्र के बच्चे के लिए ज़रूरी है कि तस्वीरें वहाँ मौजूद हों और तस्वीरें ऐसी हों जो बच्चे आसानी से समझ सकें और उस तस्वीर को देखते हुए वो अंदाज़ा लगा लें कि ये टेक्स्ट किस चीज़ का होगा या यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। जब हम बच्चों के लिए किताबें डिज़ाइन कर रहे होते हैं या हम किताबों की सिलेक्शन कर रहे होते हैं तो मेन पर्पस ये होता है कि बच्चे विजुअली देखें और समझ जाएं और उन चीज़ों को मेमोराइज़ कर लें और याद करें। आ, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जो इलस्ट्रेटेड बुक्स होती हैं बच्चों के लिए, हमारे पास वैरायटी ऑफ बुक्स अवेलेबल होती हैं। बहुत छोटे बच्चे जो अभी पैदा हुए होते हैं, पाँच माह छः माह के बच्चों को हम बात बुक्स भी देते हैं, हम ऐसी बुक्स भी देते हैं जिनमें से म्यूज़िक अब आता है, जिसके अंदर से आवाज़ें निकलती हैं या वो किताबें बच्चों से बातें कर सकती हैं। कुछ ऑडियो किस्म की बुक्स जो हैं अवेलेबल हैं, बच्चे उनसे बहुत अट्रैक्ट होते हैं। या जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है हम अल्फ़ाबेट बुक्स इंट्रोड्यूस करते हैं, डिजिट्स की बुक्स इंट्रोड्यूस करते हैं, कॉन्सेप्ट की बुक्स इंट्रोड्यूस करते हैं। एक सफ़े पे सिर्फ एक कॉन्सेप्ट लिखा होता है या पूरी बुक सिर्फ एक कॉन्सेप्ट के ऊपर बनाई जाती है जो बच्चा आसानी से विजुअल्स को देखते हुए कॉम्प्रहेंड कर सकता है। ये ज़रूरी होती हैं इसलिए ताकि बच्चे की जो इंटेलेक्चुअल रिटेंशन है वो वाज़ेह रह सके और बच्चा जब उसे याद करना चाहे, वापस रिकॉल करना चाहे तो वो आसानी से रिकॉल कर ले। बुक एक ही कॉन्टेक्स्ट के ऊपर चली जा रही होती है, एक ही कॉन्सेप्ट को पेज दर पेज प्रेजेंट कर रही होती है। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये आ जाती है कि किस किस्म के कॉन्सेप्ट हैं जो हम बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। लैंग्वेज से रिलेटेड हम बहुत से इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट हैं, लाइक सिंगुलर है, प्लूरल है, एक्शंस हैं, बिहेवियर है और मुख्तलिफ़ किस्म के कॉन्सेप्ट हैं जो सिंपल कॉन्सेप्ट होते हैं, बच्चों को हम कहानियों की किताबों में इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। अगर बुक डायडेक्टिक बुक्स हैं उसके अंदर हमारे पास सिंपल फेमिलियर कॉन्सेप्ट्स आ जाते हैं आ, जिसके अंदर ऐसी इस तरीके से स्टोरी बनी हो ताकि हर पेज में स्टोरी की एक कॉन्टिन्यूशन हो और एक सिंगल लाइन स्टोरी चल रही हो तस्वीरों के थ्रू, जिससे बच्चे आसानी से समझ सकें और अपने मेमोरी में स्टोर कर सकें। सो, अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये आ जाती है कि हमने सिर्फ बच्चों को किताब देनी नहीं है, इन बच्चों को किताब पढ़ के सुनानी है। जब हम एक स्टोरी को मज़ेदार तरीके से पढ़ते हैं, कभी आवाज़ की पिच ऊपर, कभी नीचे, कभी आहिस्ता, कभी ज़ोर से, तो बच्चे लैंग्वेज की हुस्न को समझते हैं, उसके आर्टिकुलेशन को समझते हैं, उस लहजे को समझते हैं कि इस लैंग्वेज में जो मेरी लैंग्वेज है वो कितनी खूबसूरत लैंग्वेज है। सो, इस तरीके से लैंग्वेज से हम बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। हमारी सेंस ऑफ पावर है, एक्सप्रेशन है, ब्यूटी ऑफ आर्टिकुलेशन है, ये हमारे बच्चों को कहानी सुनाने से उन्हें समझ में आती है। कैसी कहानियाँ होती हैं जो बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चों को हम इंट्रोड्यूस कराते हैं, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट आती हैं टेल्स हैं, लोरियाँ हैं जो हम बच्चों को सुना रहे होते हैं। और जिस तरह हम पढ़ के सुनाते हैं, बच्चे उस ज़बान के हुस्न को, उसके लहजे को, उसकी चीज़ों को वैसे ही एब्जॉर्ब करना शुरू कर देते हैं। आ, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि जब हमारे पास पोइम्स आती हैं बच्चों की, या हम उनको लोरियाँ सुना रहे होते हैं या टेल्स सुना रहे होते हैं, अमूमन वो बहुत सिंपल वर्ड्स में होती हैं और वो राइम्स वर्ड में होती हैं जो आखिरी जुमले एक जैसे ख़त्म हो रहे होते हैं। वो जुमले बच्चों को याद करना बहुत आसान होते हैं और बच्चों की मेमोरी में स्टोर हो जाते हैं और बच्चे छोटी छोटी कहानियों को, छोटी छोटी नज़मों को फ़ौरन याद कर लेते हैं। तो ये वो इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं लैंग्वेज से मुतल्लिक जो कि हमें देखनी पड़ती हैं जब हम किताबें सेलेक्ट करते हैं, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो अभी बर्थ से दो साल तक के हैं। सो अगले यूनिट में हम दोबारा मिलेंगे और कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें पढ़ेंगे। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।